गाईज अगर आपके पास Samsung का phone है और उसमें आप सब लोग यहाँ पे कोई भी application डाउन्डूट कर रही हैं और यहाँ पे आपको जो है इस तरीके से problem आती है यहाँ पे लिखा रहता है could not install app, contact your watch to your phone and try again तो इस तरीके से आपको problem आती है तो इस problem को आप कैसे solve करेंगे वो मैं आप सभी को इस video में बताने वाला हूँ तो गाईज चलिए video start करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो बिसिकली यह जो problem रहता है वो यह जो application आप डाउनलोड करते हैं वो आपके phone में support नहीं करता है तो जिसके वज़े से आपको जो है इस तरीके से problem आती है और second reason हो सकता है कि आपके phone में network ना हो तो भी यह problem आ जाती है तो आप एक बार network को भी check कर लिजिए और जो third reason हो सकता है guys कि अगर आप जो भी application जो है play store से डाउनलोड नहीं करते हैं किसी भी third party application से करते हैं यानि कि website वगरे से करते हैं तब यहाँ पे आपको इस तरीके से problem आती है तो जब भी आप कोई भी application डाउनलोड करते हैं तो third party से बिल्कुल भी मत किजिएगा उसमें कई सारे virus वगरे रहते हैं तो आपको only play store से ही जो है application को यहाँ पे डाउनलोड करना है तो उसके बाद आपको यह problem नहीं आएगी तो गाइस अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दिजिए और हमारे चैनल को subscribe भी कर लिजिए तो चलिए गाइस मिलते हैं next वीडियो में